ये हाल है सुर्खियों में रहने वाले विधायक देवमणि द्विवेदी के विधानसभा क्षेत्र का, जहां पर चाहे वो राष्ट्रीय राजमार्ग हो या विधानसभा की कोई भी सड़क हो, सभी सड़कें गड्ढे में तब्दील हैं। विधायक जी विकास के नाम पर सिर्फ पत्रबाजी करते नजर आते हैं। dastak bharat टीवी के संवाददाता गंगा प्रसाद यादव ने विधायक द्विवेदी के विधानसभा क्षेत्र की हकीकत दिखाने का प्रयास किया है।
आज dastak bharat की टीम lambhua तहसील के दियरा रोड की ग्राउंड रिपोर्टिंग करने के लिए पहुंची है। यह सड़क lambhua से होते हुए धोपाप को जाती है। यह सड़क lambhua शाहगढ़ होते हुए दियरा को जाती है। इस सड़क को अगर देखा जाए तो यह सड़क पूरी तरह से गड्ढे में तब्दील हो गई है। इस सड़क को लेकर के यहाँ के स्थानीय लोगों ने स्थानीय जनप्रतिनिधि, विधायक, सांसद एवं जिलाधिकारी से कई बार शिकायत करने के बावजूद भी इसकी मरम्मत नहीं हो सकी। लोगों ने काफ़ी आक्रोश होकर के इस सड़क को जल्द ही बनाए जाने की मांग की है।
आज हम आपको दिखाएंगे lambhua से दियरा जाने वाले मार्ग की दुर्दशा का हाल। सड़क पर जगह जगह बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं। खस्ता हाल सड़क पर लोग चलने के लिए मजबूर हैं। ग्रामीणों का आरोप है कि कई बार विधायक देवमणि द्विवेदी से रोड की मरम्मत के लिए कहा गया है। नतीजा यही निकला कि जनप्रतिनिधि और प्रशासन से शिकायत के बावजूद जर्जर सड़क की हालत जस की तस बनी हुई है। इसको लेकर ग्रामीणों में काफी आक्रोश देखने को मिल रहा है। गौरतलब हो कि lambhua से दियरा होकर जाने वाला मार्ग अन्य जिले अंबेडकर नगर तक जाता है। इसी मार्ग से प्रतिदिन सैकड़ों लोगों एवं वाहनों का आना जाना है। इसी मार्ग से लोग तहसील मुख्यालय भी आते हैं। ग्रामीणों का कहना है कि सड़क की मरम्मत हुए अभी एक साल भी नहीं बीता, सड़क जगह जगह टूट चुकी है।
है आपका
जी, हमारा नाम कृष्ण मोहन दुबे एडवोकेट है। तहसील lambhua में प्रैक्टिस का काम करते हैं।
वकील साहब, दियरा रोड की स्थिति पर क्या कहेंगे?
रोड की स्थिति तो हमें डेली आना जाना होता है वहाँ पे, उसकी स्थिति इतनी ख़राब है, बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं, पानी भरा हुआ है, लोग वहाँ गिर रहे हैं, एक्सीडेंट भी छोटे मोटे हो जाते हैं, चुटहिल हो जाते हैं लोग। उस रोड की हालत तो बहुत ख़राब चल रही है इस समय उसकी, और हर 6 महीने में भी उसको रिपेयर होना चाहिए, रिपेयर भी थोड़ा मोड़ा करते हैं, फिर जैसे कि तैसे हो जाती है।
आप लोगों द्वारा किसी जनप्रतिनिधि या अधिकारी को अवगत कराया
जी, हमने स्थानीय विधायक जी से भी एप्लीकेशन के माध्यम से बात किया और उसके बाद एसडीएम महोदय को भी अवगत कराया, लेकिन अभी कोई भी कार्रवाई उस पर नहीं हुई। हम लोगों का आना जाना बिल्कुल तहसील दूभर हो गया है।
लक्ष्मी नारायण तिवारी, जमखुरी, lambhua, sultanpur.
हम समस्या ये है कि हमारे यहाँ जो lambhua से मार्ग आ रहा है, दियरा घाट पर जा रहा है, हाँ इधर जो है साइड से शाहगढ़ चौराहे से एक जो है कादीपुर निकल जाता है, बीच में नदी पर ब्रिज बना हुआ है, पुल बना हुआ है, सारे मार्ग जर्जर हो गए हैं।
क्या समस्या है? धोपाप।
कहीं भी कोई किसी भी तरह की सुनवाई नहीं हो पा रही है।
कभी विधायक सांसद से नहीं गए आप लोग?
जनता विधायक क्या सांसद जी से कहा गया, सांसद जी से कहा गया फरवरी में, उसके बाद मार्च से लॉकडाउन हो गया। अब लॉकडाउन में कोई किसी से मिल नहीं पा रहा है।
फोर लेन का काम चल रहा है तो इस सड़क पे क्यों काम नहीं चल सकता?
तो अगर 4 लेन पर काम चल रहा है तो सरकार से विनम्र निवेदन है कि सरकार इस मार्ग को भी इस प्रकार से सुलभ करावे कि जनता की असुविधा को दूर करे और जनता जो है जनता का आवागमन ठीक प्रकार से चले।
मेरा नाम प्रभात कुमार सिंह है और दियरा रोड के संबंध में आज से करीब 3 वर्ष पूर्व से किसान यूनियन के माध्यम और समाज सेवी संस्थाओं के माध्यम से हमने कोई भी ऐसा अधिकारी नहीं बचा है जिसके पास शिकायत न की हो। रोड की स्थिति यह है कि रोड गड्ढे में बनी हुई है कि मतलब प्रतिदिन दर्जनों आदमी उस पर चोटिल हो रहे हैं, जिसकी जानकारी माननीय विधायक जी को भी है, माननीय सांसद महोदया को भी है। इसके लिए किसान यूनियन संगठन द्वारा 3 बार 25-25, 30-30 दिन का धरना किया गया, लेकिन आज तक सड़क व्यवस्था को नहीं सुधारा गया। स्थिति बद से बदतर होती जा रही है और सुधार एक पैसे का नहीं हो रहा है, जिसकी जानकारी जिला अधिकारी महोदय, एडीएम, मतलब सभी सक्षम अधिकारियों को। माननीय मुख्यमंत्री महोदय का कहना है कि प्रदेश की हर सड़क गड्ढा मुक्त हो, लेकिन यहाँ गड्ढा युक्त सड़क है। जो सड़क दियरा रोड है जब से बनी हुई है उसके 6 महीने बाद से निरंतर ही बिगड़ती चली जा रही है इसकी दशा। इस पे कोई कार्रवाई कोई भी सक्षम अधिकारी करने को तैयार नहीं हो रहा है।
इससे निर्माण कार्य की गुणवत्ता और सड़क के निर्माण में हुई धांधली का अंदाजा आसानी से लगाया जा सकता है। सड़क पर हुए गड्ढों की गिट्टी चारों तरफ बिखरी पड़ी है, जिससे हमेशा खतरे की भी आशंका बनी हुई है। गड्ढों में गिरकर लोग चोटिल भी हो रहे हैं। ग्रामीणों का कहना है कि स्थानीय विधायक से लेकर सांसद तक इसकी शिकायत की गई, लेकिन अभी तक जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई और न ही सड़क की मरम्मत कराई गई। ग्रामीणों ने प्रशासन से शीघ्र सड़क की मरम्मत कराए जाने की मांग की है। अगर अब जल्द से जल्द सड़क की मरम्मत नहीं कराई गई तो स्थानीय विधायक, सांसद और प्रशासन के खिलाफ ग्रामीणों ने आंदोलन की चेतावनी भी दी है।
गंगा प्रसाद यादव, dastak bharat, Lambhua, Sultanpur.